है दोस्तों कैसे आप लोग मैं दुर्गे जैश्वाल आप सभी लोग सुपर्टेट अर्थात सहाय का ध्यापक लगित परिच्छा के लिए लगातार अपने जिन्दे का विष्ट दे रहे हैं और कहीं कहीं आप सभी लोग पूरी तरह इमांदारी के साथ पढ़ रहे होंगे पढ़े क्योंने क्योंकि परिच्छा कुछ समय या कुछ दिन और वाकी हैं जिसे हम कह सकते हैं कि परिच्छा सर पे सवार है और रिजवान सिद्धिकी जी का एक आइडियो वायरल हुआ है साथ आप तक भी पहुचा हो आपने भी देखा हो जिस आइडियो में कहा जा रहा तो उसी तरह से है कि जिस तरह से कि अगर रद्ध हो गई तो कोई बात नहीं अगर हो गए डिट पे तो हमारा बहुत सारा नुकसान हो सकता है इसलिए मैं आपको छोटी सी कहानी सुना रहा हूं सहद उस कहानी से आपको कुछ सीख मिल जाए एक व्यक्ति था आप लोग की तर होने वाला है तो सभी आत्री लोग खड़े हो गए चिलाने लगे रहाकार मच गया पूरे जहाज में लेकिन व्यक्ति अपना काम करता रहा तो लोगों ने कहा रहानी गया लोगों से लोगों ने पूछा अच्छा ये बताइए कि जहाज क्रेश होने वाला है लोग भगव अगर जहाज क्रेश होने वाला ये बात मैंने भी सुना लेकिन यदि मैं अपना काम रोग देता हूँ तो को जहाज क्रेश हो गया तो कोई बात नहीं लेकिन यदि जहाज क्रेश नहीं हुआ और हम सही सलामत बच गए तो ये मेरा जो समय था कीमती वक्त ये तो बरबाद ह जाएगा तो मुझे अपना काम करना चाहिए जहाज क्रेस हो या नहीं यह महादेव की इच्छा है महादेव अगर चाहेंगे तो यह जहाज बच जाएगा नहीं था क्रेस हो जाएगा अगर जहाज यह बच गया तो कहीं न कहीं जो जिसना मैंने काम किया है या काम मेरा अभी साथ ही, जितने भी लोगों आप पूरे मनियों के साथ, क्योंकि इस समय आप जो पढ़ रहे थे, उसमय आप पुरी जिन्दी का बेश्ट दे रहे थे, तो मैं यही चौंगा कि इस इस हिसाफ से आप पढ़ रहे थे पढ़ते रही है क्योंकि किसी भी चीज में अगर अगर मगर लेकिन लगा देते हैं तो पढ़ाम अर्थ के अनर्थ हो सकते हैं अगर पर्थम भी सुद्ध नहीं हुआ होता अगर उस दिन यह नहीं हुआ होता तो दुती भी सुद्ध का जर्म नहीं हो सकते हैं अब क्या होना ये दो तारिक को होगा और ये कहीं ने कहीं ये दो जनवरी को ये फैसला जब ज़ज्मेंट आएगा तो किलियर हो जाएगा किन्तों गर अभी समसर पर हाथ रखके बैटे हो सकता है उस दिन हेरिंग के दिन कोई जज अपसेंट हो जाए या अगली तारिक मिल जाए तो परिच्छा थे तारिक हो जाएगी और हम लोग हाथ मलते रह जाएगे इसलिए अगर आप पढ़ लेते हैं तो ऐसा नहीं एक बधज्मी हो जाएगी आप अगर एक अपते जो आज से लगभग सात ग्यान में और आपके बिवेक में कहीं आगामी परिच्छा में साहया की होग इसलिए यहे मानकर बेट जाना की परिच्छा होगी का नहीं होगी आप जो पढ़ाई की स्पीड थी वह कम कर दे रहे हैं तो बस मुझे मैं यही कहना चाहरा हूं कि आप जस उमीद के साथ जिस स्पीड के साथ जिस मनोयों के साथ पढ़ रहे थे उसी मनोयों के साथ पढ़ाई जाए रखे यह मान कर चलिए कि 6 जनुरी को पेपर होगा बाकि महादेव की इच्छा अगर जो होना होगा वह होगा नहीं पढ़ेंगे तो भी होगा पढ़ेंगे तो भी होगा लेकिन अगर जैसे हम सोच रहे वैसा नहीं हुआ और इच्छा तरीक को हो गई तो क्या होगा या सोच के आप जैसे पढ़ रहे थे वैसे पढ़िए क्योंकि हुआ है वही जो रामरचिरा का आप सब जानते हैं तो फिर हमें यह नहीं देखना है कि 2017 का प्रकण क्या है प्रकण में क्या बलकि पढ़ने के टाइम रेशियो और बढ़ा दें अब पुरे मनयोग के साथ पढ़ें इस तरह से लोग जो कह रहे हैं वो होना भविस्ट की गर्त में इसलिए इसे भविस्ट को होने को सोचकर अभी जब सर पटकने से बेतर है कि जब आएगा समय तो पता चलेगा क्या करन आए तो इसलिए हमें समय से पहले फैसला लहिने चाहिए वक्त जैसा आएगा फैसला अपने आप हो जाएगा इसलिए आप सभी लोग पूरे मनयों के साथ पढ़िए और प्रयास करिए इस वीडियो को आपने सभी साथी पचेशों तक पहुचा दें क्योंकि बहुत सार ऐ इसाब से आप लगातार पढ़ते रहिए पढ़ना अपचनी होगा होना नो होना भविस्की गर्त में तो इसलिए आप सभी लोग आपने जिन्दी का बेश्ट दीजिए लगातार पढ़ते रहिए और यदि आपको किसी प्रकारी कोई समस्ता है नोट चाहिए ताब मेरे ट फेजुक पेज़े इलैनी विद्रोगेस वहाँ भी मुझे फालो कर सकते हैं और साथ इसाथ आप पढ़ते रहिए और मैं आपको जल्व इसकी कामना करता हूँ जैहिन जैवारत